Hello students, welcome back to my channel Progressive Efforts. हम पढ़ रहे हैं आरबीएसई की मैथ्स की बुक का चैप्टर नंबर टू, जोड़ घटाव, यानी अध्याय दो। इसके हमने एक से पाँच तक के क्वेश्चंस कर लिए थे जो इससे पहले वाले वीडियो में है। तो आज हम सिक्स क्वेश्चन से करना स्टार्ट करेंगे। देखिए ये अभ्यास दो है, ठीक है। अभी प्रश्नावली नहीं स्टार्ट हुई है हमारी। हमने एक से पाँच तक क्वेश्चन कर लिए थे, तो आगे बढ़ते हैं हम इसमें। देखो सिक्स क्वेश्चन करते हैं। सिक्स क्वेश्चन भी जोड़ का है, है ना। देखो क्या है, पाँच सौ अस्सी, फाइव एट्टी प्लस ट्वेंटी सेवन, यानी इसमें किसको जोड़ना है, ट्वेंटी सेवन। मैंने आपको पहले भी बताया था, हमेशा पीछे से स्टार्ट करते हैं लिखना। और इसके बाद थ्री ज़ीरो सिक्स, सिक्स इधर ज़ीरो और इधर थ्री। अब इन्हें क्या करना है, हमें प्लस करना है। तो चलिए प्लस करते हैं इनको। देखो सेवन और सिक्स कितने होते हैं, पहले आप क्या करेंगे, सेवन के बाद सिक्स और काउंट करेंगे। सेवन के बाद eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. तो थर्टीन का थ्री और कैरी हमने यहाँ पर चढ़ा दिया एक। अब हमें किस किस को जोड़ना है, एट, टू और एक कैरी को। तो एट के बाद टू काउंट करेंगे तो नाइन, टेन और एक कैरी का जोड़ेंगे तो हो जाएगा इलेवन। इलेवन की लिखेंगे वन और कैरी यहाँ पर चढ़ा देंगे वन। अब फाइव के बाद थ्री और काउंट करना है हमें, तो फाइव के बाद थ्री और काउंट करेंगे तो सिक्स, सेवन, एट और उसमें वन और जोड़ देंगे तो नाइन। तो हमारा आंसर क्या हुआ, nine one three. Okay, next question देखते हैं हम। देखो अब किसको जोड़ना है हमें, अब माइनस करना है। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या करना है हमें, माइनस। ठीक है, किसमें से किसको माइनस करना है, हमें माइनस करना है फोर सेवन थ्री। इसमें से किसको माइनस करना है, टू नाइन सिक्स को। ओके, माइनस करना है यानी कि घटाना है। ठीक है, घटाएंगे। देखो थ्री में से सिक्स नहीं जाता है, कभी भी छोटी संख्या में से बड़ी संख्या नहीं जाती है। छोटी संख्या अगर ऊपर होती है तो नहीं जाती है, तो उसके लिए उसको उधार लेनी पड़ती है, बोरो करना पड़ता है। तो ये थ्री सेवन के पास जाएगा और इससे एक उधार लेकर आएगा। ठीक है, तो ये इसको एक उधार देगा तो ये खुद सिक्स बन जाएगा और इसने एक इसको उधार दे दिया तो ये थर्टीन बन गया। थर्टीन में से सिक्स गए तो देखो थर्टीन में से सिक्स काटेंगे, चाहे तो आप थर्टीन लाइन खींच कर उसमें से सिक्स काट लो, या आप उंगलियों पर भी काट सकते हैं। थर्टीन पहले काउंट कर लो और उसमें से सिक्स काट दो, ठीक है। और एक और तरीका है इसका, हम इसको कैसे कर सकते हैं, देखो सिक्स काटते हैं ना, तो सिक्स के बाद आगे कितना बढ़े कि थर्टीन आ जाए, तो सिक्स के बाद seven eight nine ten eleven twelve thirteen, यानी सेवन तक काउंट करेंगे तो थर्टीन आ जाएगा, यानी कि थर्टीन में से सिक्स घटाने पर सेवन आता है। आपकी इच्छा है, आप कैसे भी कर सकते हैं। देखो सिंपल तरीका अगर आप देखना चाहते हैं तो सिंपल है, पहले थर्टीन तक काउंट कर लो आप हाथ पर और उसमें से सिक्स काट दो, ये सबसे सिंपल है, ठीक है। सेवन कर दिया हमने। अब सिक्स में से भी नाइन नहीं करता है, जब यहाँ पर हमने किया तो सिक्स में से भी नाइन नहीं जाता है, फिर क्या करेंगे हम, वापस ये सिक्स इसके पास जाएगा और इससे उधार लेकर आएगा, तो ये उस इससे इसको एक उधार मिल गई, तो ये खुद फोर तो खुद बन गया थ्री और ये बन गया सिक्सटीन। अब हम सिक्सटीन में से नाइन माइनस करेंगे तो क्या बनेगा, क्या आएगा, सिक्सटीन में से नाइन माइनस करो तो सिक्सटीन तक काउंट करेंगे पहले, फिफ्टीन सिक्सटीन, हम्म सिक्सटीन में से नाइन माइनस करेंगे तो नाइन माइनस करो, one two three four five six seven eight nine, तो कितना बचा हमारे पास, सेवन, ये सेवन लिख दिया। अब थ्री में से टू काउंट माइनस करेंगे, थ्री में से टू किया तो वन, ओके, ये हमारा आंसर आ गया वन सेवन सेवन, ठीक है। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर, ये था क्वेश्चन नंबर सेवन, अब हम क्वेश्चन नंबर एट करेंगे। देखो क्वेश्चन नंबर एट करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर एट में हमें क्या बता रखा है, इसमें भी हमें क्या करना है, एक बार प्लस करना है, एक बार माइनस करना है। तो देखो पहले प्लस करेंगे हम, थ्री सिक्स फोर, इसमें क्या प्लस करना है, सिक्सटी सेवन, ये हमने सिक्सटी सेवन इसमें प्लस करेंगे। तो प्लस करेंगे, फोर और सेवन कितने होते हैं, सेवन के बाद फोर और काउंट कर लो, एट नाइन टेन इलेवन, ये इलेवन लिख दिया, इलेवन का वन, यहाँ पर कैरी चढ़ गई वन, यानी हासिल का लगा एक। छः और छः, फिर छः और छः को जोड़ना है, जोड़िए, छः के बाद छः और काउंट कर दीजिए, आगे गिनो, छः के बाद छः और गिनो, छः के बाद सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, है ना, बारह होते हैं और एक हासिल की भी गिननी है तो हो गए तेरह, तो तेरह का तीन लिखेंगे यहाँ पर, है ना, एक हासिल लगाएंगे। अब तीन और एक कितना हो गया, चार, तो ये जोड़ करने पर यानी कि इतना हमने सॉल्यूशन कर लिया। अब इन दोनों का जो आंसर आया है उसमें से हमें क्या करना है, इसको माइनस करना है। तो ये हमारे पास जो आंसर आया है फोर थ्री वन, इसमें से हम किसको माइनस करेंगे, वन नाइन्टी नाइन को, ठीक है? करिए माइनस। फिर ऊपर छोटी संख्या है, वन में से नाइन का भी माइनस नहीं होता है तो ये वन किसके पास जाएगा? इस थ्री के पास जाएगा और इसे एक उधार लेकर आएगा, ठीक है? तो ये जब इसको उधार देगा तो ये खुद बन जाएगा टू और ये हो जाएगा इलेवन। इलेवन में से नाइन गए तो देखो इलेवन में से नाइन मैंने आपको बताया था, या तो पहले इलेवन इलेवन गिन लीजिए और उसमें से नाइन कट कर दीजिए, या दूसरा तरीका है कि नाइन के बाद कितने और आगे बढ़े कि इलेवन आ जाए, नाइन के बाद टेन, इलेवन, दो और आगे बढ़े यानी दो बचेंगे, ठीक है, टू। अब फिर यहाँ पर टू बचा है हमारे पास, है ना, टू में से भी नाइन में नहीं जाता है तो ये टू किसके पास जाएगा? इसके पास जाएगा उधार लेने, ठीक है। तो ये इससे उधार लेकर आएगा तो ये खुद तो ट्वेल्व बन जाएगा और ये जो फोर जो इसको उधार दे रहा है ये थ्री बन जाएगा, ओके, ठीक है। अब ट्वेल्व में से नाइन माइनस करो, अब नाइन के बाद आगे काउंट करो, नाइन के बाद टेन, इलेवन, ट्वेल्व, यानी नाइन के बाद कितने काउंट करने पर ट्वेल्व आ रहे हैं? थ्री, यानी माइनस करने पर भी थ्री बचेंगे, ठीक है। अब इसमें थ्री में से हमें किस किसको माइनस करना है? वन को, ओके, एक को, तो तीन में से एक घटाओ, दो बचेगा, यानी इसका क्या आंसर आया? टू थर्टी टू, ठीक है। एट वाले का आंसर आया टू थर्टी टू। ये हो गया हमारा एट वाला आंसर भी। चलिए अब नाइन वाले आंसर की तरफ बढ़ते हैं। देखो नाइन में भी हमें दो स्टेप करनी पड़ेगी, क्यों? क्योंकि इसमें भी एक बार प्लस है एक बार माइनस है, तो ज़्यादा बेटर कैसा रहता है कि पहले प्लस कर लो फिर माइनस कर लो, बट अगर हमें स्टेप से चलना है तो कोई बात नहीं, हम ऐसे भी कर सकते हैं कि पहले माइनस करके फिर आंसर ले लेंगे प्लस के लिए। तो थर्टी सेवन में से हमें क्या माइनस करना है? फिफ्टीन को, फिफ्टीन को माइनस कर दो, करो माइनस। सेवन में से टू गया तो कितने बचेंगे? सॉरी सेवन में से फाइव गया तो टू बचेंगे, ये टू लिख दिया हमने। थ्री में से वन माइनस किया तो कितना बचेगा? टू, यानी इसका आंसर इतना का, इतने इस पोर्शन का आंसर हमारे पास आया ट्वेंटी टू। अब इस वाले पोर्शन का, यानी कि अब इस ट्वेंटी टू में हमें क्या प्लस करना है? इस टेन को प्लस करना है, है ना, तो टेन को प्लस कर दो, टू और ज़ीरो, टू और ज़ीरो कितना होता है? टू ही आता है, किसी भी संख्या में ज़ीरो प्लस करते हैं तो वही संख्या आती है। टू और वन कितना होता है? थ्री, ओके, इजी है। तो इसका आंसर आएगा थर्टी टू। एट वाले का, नाइन वाले का आंसर क्या है? थर्टी टू, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर टेन हमें क्या बोल रहा है?
कि एक राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय उदलियास में एक सौ पिचासी लड़के और एक सौ बासठ लड़कियाँ पढ़ती हैं। विद्यालय में कुल कितने विद्यार्थी हैं? देखो, लड़के और लड़कियाँ दोनों मिलाकर ही टोटल विद्यार्थी यानी कुल विद्यार्थी हम पता कर पाएंगे। यानी उनको अगर किसी चीज़ को हमें मिलाना है तो हमें प्लस करना पड़ेगा, जोड़ करना पड़ेगा। यानी कि लड़कियां कितनी हैं और लड़के कितने हैं, दोनों को जोड़ दो। पहले लड़के हैं, कितने हैं लड़के? लड़के हैं एक सौ पिचासी, ठीक है। फिर लड़कियां कितनी हैं? लड़कियां एक सौ बासठ, दोनों को जोड़ दो तो ये आ जाएगा कुल विद्यार्थी, ठीक है। आप इसको कैसे लिखेंगे? एक साथ लिखेंगे, कुल विद्यार्थी। कुल विद्यार्थी कितने हैं, जोड़ो इनको, पाँच और दो, दोनों को जोड़ो, पाँच और दो, यानी पाँच के बाद दो और आगे बढ़ेंगे तो कितना आएगा, पाँच के बाद छः, सात, यहाँ लिख देंगे सात। अब आठ और छः जोड़ो, आठ के बाद छः और काउंट करो, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह का चार हासिल लगा एक। अब एक और एक कितने होते हैं, दो, और एक और तीन, ठीक है। तो कुल विद्यार्थी कितने हुए, तीन सौ सैंतालीस। तो ये हमारे क्वेश्चन नंबर दस का आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए, I hope you understood these answers, these solutions. Bye.